सोलन में बारिश के कारण बुरूरी के समीप चंडिगड शिमला रास्टे उचमार्ग पर पहाड का मलवा आगिरा मलवे की वज़े से चंडिगड और शिमला आने जाने वाले सभी वहन जाम में फस गए जिसकी वज़े से प्रयाटकों और स्थानी निवासियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा मलवा गिरते ही पुलिस और प्रशाशन सभी मौके पर पहुंचे और जेसी भी मशीनों की मदद से सड़कों को खुलवाने में जुट गए करीब देड़ घंटे तक मशीने मलवे को साफ करती रही तब जाकर मार्ग खुल गया इस बीच वहनों को चंबा घाट और कंडा घाट से लिंक रोड पर मोड दिया गया काफी समय तक जाम किस्तिती बनी रही लेकिन गनीमत ये रही कि पहाड के मलवे की चपेट में कोई वहन नहीं आया और अपरिय घटना होने से टल गई यहां से गुजरने वाले वहन चालकों ने कहा कि वे काफी समय से यहां खड़े हैं और सड़क खुलने का इंतजार कर रहे हैं उन्होंने कहा कि जैसे ही जैसी भी से मलवा साफ किया जाता है पहाड से मलवा खिसक कर और सड़क पर आ जा रहा है जिसकी वज़ा से सभी आने जाने वाले लोग बेहद खौफ में हैं कुछ लोग दुरगटना के भैसे वापिस अपने घर वापिस लोट गए हैं तो कुछ नागरिक जो बेहद जरूरी काम से जा रहे थे वे मलबा हटाने के बाद अपने गंतव विस्तानों के लिए रवाना हुए उन्होंने इमाचल में आने वाले सभी नागरिकों से आगरे किया कि वे सड़क पर चलते समय बेहद ध्याना और सतरक होकर चलें क्योंकि कभी भी पहाडों से पथर गिर रहे हैं जैसे हाथसा कुलू में हुआ था वैसा हाथसा कभी भी यहां भी हो सकता है S.H.O. सोलन रविंदर कुमार ने बताया कि जैसे ही उन्हें रोड पर लगे जाम की सूचना मिली वे तुरंत मौके पर पहुंचे N.H.A.I. के अधिकारियों से बात कर उन्हें जल्द सड़क से मलवा हटाने को कहा गया है मशीनों के द्वारा मलवा उठाया जा रहा है और उमीद है कि सड़क जल्द ही बहाल कर दी जाएगी वैसे कुछ पता लगता है वैसे कारवाई की जाएगी